विद्यार्थियों, द्वितीय वर्ष के भूगोल विषय के अंतर्गत आज हम मानव प्रजातियों के वर्गीकरण के बारे में पढ़ेंगे। अलग अलग मानव शास्त्रियों ने अपने अनुभव और अध्ययन के आधार पर इसका वर्गीकरण किया है। जो प्रमुख मानव शास्त्री हैं, उनके अनुसार जो वर्गीकरण है वो मैं बताता हूँ। पहले बर्नियर ने जो वर्गीकरण किया है सोलह सौ चौरासी में, वो बहुत ही संक्षिप्त रूप में इस प्रकार से है। उन्होंने पाँच भागों में मानव प्रजातियों को बांटा है। पहला है यूरोपीय प्रजाति, दूसरी है एशियाई प्रजाति, तीसरा है अफ्रीकन प्रजाति, चौथा है लैप के निवासी और पांचवा है अमेरिका और दक्षिण अफ्रीका की प्रजाति। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से इन्होंने वर्गीकरण अपना प्रस्तुत किया है। फिर एक महत्वपूर्ण हमारे विद्वान हैं क्रोबर, ए एल क्रोबर। ये अमेरिका के प्रमुख सांस्कृतिक मानवशास्त्री थे। इन्होंने त्वचा के रंग के आधार पर मानव को प्रजातियों में बांटा। इन्होंने तीन तो प्रमुख प्रकार बताए हैं और ग्यारह उप प्रकार बताए हैं। जो तीन प्रमुख उप प्रकार हैं वो देखिए। पहला है काकेशियन प्रजाति। इस प्रजाति के लोगों की त्वचा का रंग होता है सफ़ेद और इसको किन उप प्रजातियों में बांटा आगे देखते हैं। तो पहली है नॉर्डिक। नॉर्डिक लोगों की नाक कम चौड़ी होगी, बाल होंगे लहरदार और सिर की चौड़ाई होगी कम। दूसरा है अल्पाइन। इसमें बालों और नाक की जो आकृति है वो तो नॉर्डिक प्रजाति से मिलती है, लेकिन सिर की जो चौड़ाई है वो थोड़ी ज़्यादा होती है। तीसरा है भूमध्य सागरीय। इसमें नाक और सिर की जो चौड़ाई है वो छोटी होती है।
इस प्रकार से दूसरी जो प्रजाति है वो है मंगोलॉइड। इनकी त्वचा का रंग होता है पीलापन लिए हुए। आगे इसका वर्गीकरण है मंगोलियन। इनके बाल सीधे होते हैं, सिर होता है चौड़ा, नाक है मध्यम आकार का। फिर अगली है मलेशियन। इसमें नाक मध्यम आकार का और सिर होता है चौड़ा। फिर है अमेरिकन इंडियन। फिर तीसरे प्रकार में आ जाते हैं प्रजातियों को, तो निग्रोइड प्रजाति है। ये त्वचा का रंग सामान्यतः काला, श्यामवर्णी ये लोग होते हैं और इसके अंतर्गत नीग्रो, मेलानेशियाई, काले पिग्मी, बुशमैन, ये प्रजातियाँ इसमें आती हैं। शारीरिक विशेषताएं तो ऊन की तरह के इनके घुंघराले बाल होते हैं। शरीर के ऊपर बालों की कम सघनता मिलती है, नाक चौड़ी होती है, मध्यम आकार का सिर होता है। इस प्रकार से इन्होंने क्रोबर ने मानव प्रजाति का वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। फिर सबसे जो महत्वपूर्ण आगे हमारा जो वर्गीकरण आता है वो ग्रिफिथ टेलर का आता है। ग्रिफिथ टेलर ने जलवायु के चक्र और प्रजातियों के विकासात्मक सिद्धांत के आधार पर 1919 में ये वर्गीकरण अपना दिया। उनका सिद्धांत है प्रवास कटिबंध सिद्धांत, और इसमें उन्होंने प्रजातियों के उद्भव के बारे में, विकास के बारे में, वर्तमान समय में कैसे इनका वितरण हुआ, क्या कारण है, इसका पूरा ब्यौरा दिया है। और टेलर ने इस सिद्धांत में ये प्रतिपादित किया है कि जो संसार की सारी जो मानव प्रजातियाँ हैं उनकी उत्पत्ति हुई है मध्य एशिया से, और जलवायु परिवर्तनों के कारण मध्य एशिया से विकसित मानव प्रजातियाँ बाहर की ओर चली गईं। इसमें एक तथ्य को ध्यान में रखना चाहिए कि बालों की जो बनावट है, मानव की खोपड़ी के सूचकांक के आधार पर मानव प्रजातियों को सात भागों में बांटा गया है। पहला है निग्रिटो, निग्रो, ऑस्ट्रेलॉइड, भूमध्य सागरीय, नॉर्डिक, अल्पाइन, मंगोलियन।
अब हम विस्तार से इनके बारे में जानेंगे एक एक करके। पहला है निग्रिटो। निग्रिटो में ये सबसे पुरानी प्रजाति है। इसका जो उद्भव है मध्य एशिया में ही हुआ है और अन्य जो प्रजातियों का उद्भव और निग्रिटो यहीं से स्थानांतरण होकर के गए हैं। बाद में ये महाद्वीपों के किनारों पर रहने लग गए। नाटा कद है इनका, काली त्वचा, चपटी और चौड़ी नाक, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ, ऊन की तरह गुथे हुए छल्लेदार बाल हैं इनके, सिर लंबा और पतला। ये सारी शारीरिक विशेषताएँ हैं। निग्रिटो प्रजाति के सिर का सूचकांक अड़सठ से सत्तर के बीच में मिलता है। वर्तमान में ये Sri Lanka, Malaya, Philippines, Indonesia, New Guinea, Uganda, विषुवतवृत्तीय क्षेत्र, Congo basin, Cameroon, Andaman Nicobar, इन सभी वन के क्षेत्रों में मिलते हैं। नेक्स्ट है निग्रो। निग्रो प्रजाति के लोगों के सिर का सूचकांक है सत्तर से बहत्तर। सिर लंबा, पतला, बाल लंबे, घुंघराले, त्वचा का रंग भूरे से हल्का लाल, काला, काजल के समान, कद छोटा, नाक चौड़ी, चपटी, जबड़ा बाहर निकला हुआ। ये वर्तमान में अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी भाग में और पश्चिम में देखें तो सूडान और गिनी के तट पर और दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीपों में पपुआ और न्यू गिनी में ये रहते हैं। फिर आता है ऑस्ट्रेलॉयड। इस प्रजाति का कपाल सूचकांक तो है बहत्तर से चौहत्तर के बीच। इनके सिर की आकृति लंबी और पतली होती है। शरीर का कद छोटा, नाक मध्यम चौड़ी, सिर लंबा, गहरे काले रंग से लेकर के कत्थई और हल्का पीला त्वचा का रंग, बालों की आकृति घुंघराले, जबड़ा बाहर की ओर निकला हुआ।
ढाई सौ साल पहले ये पूरे ऑस्ट्रेलिया में फैले हुए थे, लेकिन बाद में बाहर की जातियाँ वहाँ पर आ गई और ये अब केवल मरुस्थलीय और दुर्गम क्षेत्रों में ही रहने लग गए हैं। ऑस्ट्रेलियन प्रजाति के लोगों का वितरण वर्तमान में देखें, मध्य और दक्षिणी भारत में, ऑस्ट्रेलिया में, ब्राज़ील में, मध्य अफ्रीका और एशिया के दक्षिण पूर्वी हिस्सों में मिलते हैं। नेक्स्ट है भूमध्य सागरीय। इस प्रजाति के लोगों का कपाल सूचकांक है चौहत्तर से सतहत्तर के बीच। सिर लंबा, बाल घुंघराले, नाक पतली, अंडाकार, जबड़ा थोड़ा सा बाहर की ओर निकला हुआ, त्वचा का रंग कांसे के समान जैतूनी, शरीर का कद मध्यम। ये भूमध्य सागर के तटवर्ती क्षेत्रों में मिलते हैं, इसीलिए इनको भूमध्य सागरीय प्रजाति कहते हैं। यूरोप का दक्षिणी हिस्सा, उत्तरी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया आदि में इनका वितरण मिलता है। नेक्स्ट है नॉर्डिक। शीर्ष सूचकांक है अठहत्तर से लेकर बयासी, मध्यम लंबाई चौड़ाई के, लहरदार और अंडाकार कटान के बाल, नाक गरुड़ के समान लंबी, आगे से नोकीली, चेहरा चपटा, त्वचा का रंग गोरा, भूरा, गुलाबी, कद लंबा, शरीर सुसंगठित। ये मुख्य रूप से यूरोप के उत्तरी पश्चिमी भाग में मिलते हैं। कुछ लोग प्रवास करके उत्तरी और दक्षिण अमेरिका और एशिया में भी चले गए हैं। अफ्रीका में ये प्रजाति नहीं मिलती। नेक्स्ट है अल्पाइन। इनका उद्भव समय कम है, इन्हें नवीन प्रजाति माना जाता है। इनका कपाल सूचकांक है बयासी से पिचासी, सिर चौड़ा, सीधे बाल, नाक लंबी, पतली, त्वचा का रंग सफ़ेद, भूरापन लिए हुए, गोरा, चेहरा सपाट। ये लोग यूरोप महाद्वीप के मध्य और दक्षिण पूर्वी हिस्सों में मिलते हैं। त्वचा के आधार पर भी इसको आगे बांटा गया है। जैसे पश्चिमी शाखा में देखें तो स्विस, स्लाव, आर्मीनियन आदि उपजाति के लोग इसमें आते हैं, त्वचा का रंग गोरा। पूर्वी शाखा में देखें तो फिन्स, मगियार आदि उपजातियाँ हैं, तो इसमें रंग थोड़ा पीले रंग का, पीलापन लिए हुए होता है।
नेक्स्ट आता है मंगोलियन। ये प्रजातियों के बाद में विकसित हुई और नवीनतम प्रजाति इसको माना जाता है। कपाल सूचकांक है पिचासी से नब्बे। इसके सिर का जो आकार है वो गोल, बाल सीधे, पतली नाक, सपाट चेहरा, रंग में पीलापन, लीवे गोरा, कद मध्यम। इसका जो वितरण है वो एशिया के पूर्वी भाग में चीन, जापान और कोरिया में और एशिया के दक्षिण पूर्वी हिस्सों में मिलता है। तो इस प्रकार से टेलर के द्वारा इस ऐसा वर्गीकरण दिया गया मानव की प्रजाति का। इसके अलावा हेडन ने भी मानव प्रजातियों का वर्गीकरण किया है। इन्होंने बालों के आधार पर मुख्य रूप से किया, इसमें जैसे ऊनी, लच्छेदार और छल्लेदार बालों वाली प्रजातियाँ, फिर लहरदार बालों वाली प्रजातियाँ और फिर सीधे बाल वाली प्रजातियाँ। तो इसके बारे में हम पहले भी जानकारी ले चुके हैं कि कौन-कौन से प्रकार की प्रजातियों के बाल किस-किस प्रकार के होते हैं। अब देखिए विश्व की प्रमुख मानव जो प्रजातियाँ हैं, अगर उनको मानव शास्त्रियों के आधार पर जाने तो चार प्रमुख समूह हैं। पहला है निग्रो या निग्रोइड, दूसरा है मंगोलॉइड, तीसरा है कॉकेशियन, चौथा है ऑस्ट्रेलॉइड। सबसे पहले जानेंगे निग्रोइड के बारे में। ये सबसे पुरानी है, सबसे ज़्यादा विकसित है और ये प्रजाति महाद्वीपों के अंतिम छोर पर सघन वनों में, पहाड़ियों में, विषम परिस्थितियों में ये निवास करती है। ये प्रजाति समूह के लोगों की शारीरिक विशेषताएँ हैं कि त्वचा का रंग काला, कद छोटा, नाक चौड़ी चपटी, बाल ऊन की तरह घुंघराले, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ। इस प्रजाति के समूह में मुख्य निग्रो प्रजाति आती है सबसे पहले तो, जो सेनेगल नदी से नाइजीरिया के इलाके में और ये भारत तक ये फैली हुई है। कांगो नदी बेसिन और कैमरून के सघन वन के क्षेत्रों में, तो वन के क्षेत्रों में ज़्यादा है ये। फिर जंगली निग्रो प्रजाति आती है, ये अफ्रीका के सेनेगल नदी, सूडान, युगांडा, रोडेशिया आदि जंगलों में रहती है। आदिम तरीके से जीवन यापन करते हैं। इनका छोटा कद है, जबड़ा निकला हुआ, होठ मोटे, बाल काले घुंघराले।
इस प्रकार की ये इनका वितरण मिलता है। इसी में Bantu Negro, Bushman, Hottentot, Pygmy, समुद्री नीग्रो। बुशमैन जैसा आप जानते हैं कालाहारी के मरुस्थल में रहते हैं। इनकी भी नाक चौड़ी, चेहरा चौड़ा, घुंघराले बाल, मोटे होंठ। पिग्मी सबसे छोटे होते हैं ये शारीरिक कद के रूप में। ये औसत कद ही इनका एक दशमलव चार मीटर ही होता है। ये कांगो के बेसिन में, मलाया, सुमात्रा, अंडमान में, फिलीपींस में, न्यू गिनी में रहते हैं। त्वचा का रंग है काला, सिर छोटा, नाक चपटी, होठ मोटे, इस प्रकार के इनके लक्षण पाए जाते हैं। फिर है मंगोलॉइड जो प्रजाति है। मंगोलॉइड प्रजाति में एशिया और अमेरिका में मुख्यतः मिल जाती है ये। नाक सपाट होगी, सिर का आकार छोटा, कद मध्यम, बाल सीधे और काले, सुगठित शरीर, त्वचा का रंग कुछ पीलापन लिए हुए होगा। इसमें क्लासिक मंगोलॉइड ये साइबेरिया के आमूर के बेसिन में मिलते हैं। इसमें कोरिया और गोल्ड ईगल पाक ये समूह है। और मूल या मलाया ये उत्तरी चीन, मलेशिया और तिब्बत में ये लोग अलग अलग कबीलों के रूप में निवास करते हैं। फिर है आर्कटिक या एस्किमोइड मंगोलॉइड, ये उत्तरी अमेरिका में देखें तो कनाडा, साइबेरिया, छोटी आँखें होंगी, छोटा सिर, सपाट नाक, बाल लंबे और काले। इसमें एस्किमो आते हैं, चुकची, याकूत, इस प्रकार से ये लोग आते हैं। फिर है रेड इंडियन प्रजाति, तो ये तो अमेरिका महाद्वीप की मूल प्रजाति है। इसका अमेरिका में बेरिंग सागर से होकर के अलास्का तक चले गए ये। फिर है इंडोनेशियन मलय, ये चीन के दक्षिणी भाग में, हिंद, चीन, म्यांमार, थाईलैंड और मलाया यहाँ तक फैले हुए हैं। तीसरे नंबर पर आती है काकेशियन प्रजाति। ये मध्य एशिया में सबसे बाद में विकसित हुई है, नवीन प्रजाति है। यूरोप, दक्षिण यूरोप, दक्षिण पश्चिम एशिया, इन इलाकों में इनका त्वचा का रंग गुलाबीपन लिए हुए भूरा, सिर के बाल मुलायम, होठ पतले, त्वचा का रंग भूरा होने के कारण श्वेत प्रजाति इसको कहते हैं। अब इसके उपसमूह कौन कौन से हैं? तो ये भूमध्य सागर के तटवर्ती क्षेत्र, दक्षिण यूरोप, पश्चिमी एशिया, उत्तरी अफ्रीका में होने के कारण इनको भूमध्य सागर प्रजाति भी कहते हैं। और ये काकेशियन प्रजाति की मुख्य उप प्रजाति है। मेडिटेरेनियन, अटलांटिक मेडिटेरेनियन और ईरानी, अफगानी, ये तीन भाग इसके आगे बनाए जाते हैं। ये लोग स्पेन, पुर्तगाल, इटली, टर्की, मिस्र, उत्तरी अफ्रीका के देशों में, अरब क्षेत्र में मिलते हैं। फिर आर्मीनॉइड है। आर्मीनॉइड में आर्मीनिया, टर्की के आर्मीनिया और यूरोप के दक्षिण पूर्वी भाग में, ईरान में निवास करने वाले लोग, लोगों को आर्मीनॉइड उप प्रजाति का कहा जाता है। फिर नॉर्डिक प्रजाति है तो नॉर्डिक में बाल्टिक सागर के पास Norway, Sweden, Holland, Denmark, Germany, Poland, Britain, उत्तरी जर्मनी, इनकी उपशाखा बाल्टिक नॉर्डिक प्रजाति के नाम से जानी जाती है। इस प्रजाति में आँखें भूरी होंगी, भूरा रंग, सीधी और पतली नाक, लंबा कद। फिर अल्पाइन की प्रजाति इसमें आती है। अल्पाइन में अल्पाइन क्षेत्र जिसको कहते हैं, वहाँ भी सीधे बाल, पतली नाक, श्वेत या गोरा रंग। फिर पूर्वी बाल्टिक प्रजाति बाल्टिक क्षेत्र में मिलते हैं, Poland, Germany, Finland, Belarus. Dinaric प्रजाति अगली है, स्विट्जरलैंड से लेके युगोस्लावाकिया तक अल्बानिया में निवास करती है और सिर इनका चौड़ा होता है। पोलिनेशियन प्रजाति अगली है, इसमें दक्षिण पूर्वी एशिया, पोलिनेशिया, माइक्रोनेशिया द्वीपों में ये मिलती है। छोटा सिर, चौड़ा चेहरा, नाक चपटी। फिर इंडो द्रविड़, तो इंडो द्रविड़ में भारत के दक्षिणी हिस्से में और श्रीलंका में ये लोग मिलते हैं। रंग इनका गहरा भूरा, बाल लहरदार, सीधी नाक, मध्यम आकार का कद। लैप, लैप प्रजाति है तो टुंड्रा क्षेत्र में जो लैप प्रजाति मिलती है इस प्रकार से। और अंतिम जो है वो है ऑस्ट्रेलॉइड प्रजाति। ये न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में निवास करते हैं। इस इलाके को ओशेनिया भी क्या कहा जाता है, तो इन लोगों को ओशेनिया प्रजाति के कहा जाता है। गहरी चॉकलेटी और कत्थई के समान इनका रंग, लहरदार घुंघराले बाल, चेहरा संकरा और नीचा, काले नेत्र, होठ मोटे, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ, सिर लंबा और मध्यम से अधिक लंबाई का कद इनका होता है। तो मानव शास्त्रियों के आधार पर देखें तो ये मध्य एशिया से निकल करके जावा, सेलेबेस, तिमोर द्वीपों से होकर के ऑस्ट्रेलिया में चले गए और वहीं पर निवास भी करने लगे।
और ये लोग प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड प्रजाति भी कहते हैं इनको। और इसके अंतर्गत देखें तो हमारे यहाँ द्रविड़ जो दक्षिण भारत में, वेद्दा श्रीलंका और आइन बुरिल जापान, इन सारी प्रजातियों को इसमें शामिल किया जाता है। तो इस प्रकार से मुख्य रूप से तो चार ही ये मानव की प्रजातियाँ हैं, इसके बारे में हमें अध्ययन कर लेना चाहिए और यही सब महत्वपूर्ण भी हैं। अंत में जो आपको वर्गीकरण बताया गया।